यह अपने पंडित कंठे मात जी उनका एक जिकर मुझे याद आ गया कि वो जब तबला का अभ्यास करते थे साधना करते थे उनको इश्क था तबले से तो अपने गोद में तबला को लेके वो सिर्फ चाटी बजा रहे हैं और मुझ से भी बोल रहे हैं अब मैं बहुत चोटा था उस समय मेरी हुमर होगी चार पांस साल तो मुझे तबले का साउंड इतना अच्छा लगा उनके सामने ही मेरे नाना का घर था तो मैं दोड़ के अपने माँ के पास गया और हमने का कि एक दौण्य हमको दे दीजे बोले क्या करना है हमने का कि वो बाहर कुछ आया है खरीद रहा है ओ पीतल वाली दौण्य जो होती थी उस जमालेंगे दोणा तो वो पीतल की दौण्य ले जाके मैं उनके तबले पर रखके उनको प्रणाम किया रियली चार्शाल के बन में आच्छा वाँ तो वो जो है अपने वाइप को बुलाया उन्होंने और बोले कि देखो हमारे दादाजी का नाम लेके पर दादाजी का नाम लेके कि देखो ये गनेज जी इनाम भेजे हैं मुझे और तुरंत वहाँ उठे और उठके अपने जनेव में से चावी निकालते अपना अलमारी खोले और उस अलमारी में माथे पे टिका के वहाँ रख दिया उन्होंने ये भावना कहां मिलेगी ये भाओ अब कहां मिलेगा? भुजर्गों का सम्मान करना, भुजर्गों की बातों को याद रिखना उनके लिए सरद्धा पूरोन होना, आज के यूद में इस सब खतम होता जा रहा है. लेकिन जो असलियत है वो असलियत हमेशा ही रहेगा सचाई हमेशा ही रहेगी जो सरद्धा करेगा उसको मिलेगा जो जुकेगा उसको मिलेगा जो तनेगा उसको कुछ नहीं मिलेगा और एक मेरा जो थोड़ा बहुत अनुबव है कि बंदा सोचता है कि इल्जाम लगाता है कि उस्ताद पे अपने गुरु पीर पे कि मुझे सिखा नहीं सिखाने रहे हैं या मुझे बताने रहे हैं पर चंद लमहीं गुद्रे थे समझ आगई कि इल्म सिखाया नहीं जाता सीखा जाता है और सीखने के संसकार होते हैं तो आता है नहीं तो इसके बारे में आपका क्या अनुभव है कि बिल्कुल सही अनुभव है अगर आदमी जुकना सीख ले तो वो तो पेड़, पत्तों, नदी, पहाल, चांद, तारे, फूल, ओधे, चिडिया सबसे सीख सकता है लेकिन जुकाओ आजाए तो और जुकाओ नहीं है तो गुरु से भी नहीं सीख पाता है तो पहले अंदर जुकाओ पैदा करना है, अपने को जुकना है अब भी आप ऐसे हाथ करते हो प्रसाद के लिए, ऐसे बनाते हो आप, अभी उसमें प्रसाद आता है अगर आप ऐसे करके हाथ बनाओगे प्रसाद के लिए तो प्रसाद तो वहां से निकल जाएगा तो ये हाथ का जो एक्सप्रेशन है वो जुकाओ का एक्सप्रेशन है कि आप जुके हुए हो इस हाथ में इस अंजुरी में आपको कुछ चाहिए प्रसाद तो उसमें प्रसाद रहता है, अब हम लोग जाते हैं, गुरद्वारों में तो जो कड़ा प्रसाद मिलता है, तो हम ऐसे ही लेते हैं, और हाथ दोते भी नहीं है, खाते हैं उसको, खाने के बाद हाथ नहीं दोते हैं, बहुत ही घंटों तक, तो ये जो है भावना, ये होना चाहिए, तब ही प्रसाद मिलेगा, ओसों से जो भी कहते थे लोग की आशिरवाद दीजिए, तो बोले के आशिरवाद देने की चीजी नहीं है, आशिरवाद को लेने की चीज है,